हेलो नमस्ते दोस्तों, मैं हूँ Saroj, मेरे Kitchen में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज आपको हम घर की ही नेचुरल चीज़ों से अपना फेस पैक बना सकते हैं, वो भी बहुत ही इजी तरीके से और बहुत ही ज़्यादा आपको बहुत ही अच्छा रिजल्ट मिलेगा। इससे आप अगर दोस्तों कहीं शादी पार्टी में जा रहे हैं तो ये फेशियल ऐसी चीज़ है कि आपके चेहरे पे बिना फेशियल के ही फेशियल होने लगेगा, आपका चेहरा बिल्कुल शाइनिंग करेगा और बिल्कुल चमक आ जाएगी और जो आपका चेहरा कालापन है वो कालापन दूर हो जाएगा, बिल्कुल गोरा हो जाएगा आपका चेहरा और आपकी चेहरे पे झुर्रियाँ भी दूर हो जाएंगी। तो हमें ये पेस्ट बनाना किस तरीके से है, तो यहाँ पे मैंने एक कटोरी ली है। तो आप जब भी बनाएं तो मैं बता रही हूँ कि आप घर की ये ऐसी नेचुरल चीज़ है दोस्तों, दो चीज़ें हम ऐसी चीज़ें लेंगे जिससे आप अपने चेहरे को बिल्कुल दूध जैसा गोरा बना सकते हैं, बिल्कुल जैसे आप बिल्कुल आपका चेहरा शाइनिंग मारेगा, बिल्कुल चमक मारेगा और आपकी जो चेहरे पे ये जो झुर्रियाँ पिंपल्स की दिक्कत है वो भी जड़ से ख़त्म हो जाए, क्योंकि इससे पिंपल्स भी ख़त्म होते हैं और दाग धब्बे झुर्रियाँ जो कालापन हो जाता है वो सब भी पूरी तरीके से दूर हो जाता है। तो यहाँ पे मैंने हल्दी ली है। हल्दी हमारे जो अंदर का जो चेहरे की गंदगी होती है उसको साफ करती है और हमारे चेहरे पे बहुत ही अच्छा निखार आता है। इससे आपका चेहरा जैसे चमकने लग जाएगा, दूध जैसे गोरा हो जाएगा। तो हम दो से तीन चीज़ों का यूज करेंगे। तो यहाँ पे देख सकते हैं मैंने लिया है बेसन। बेसन हमारी स्किन को टाइट करता है और जो हमारे जो छोटे-छोटे टोन्स होते हैं ना जो चेहरे के, जो उनको बाहर निकाल देता है और जो हमारे चेहरे को एकदम नई ताजगी देता है और बिल्कुल स्किन टाइट हो जाती है। जो झुर्रियों, जो बढ़ती उम्र में झुर्रियाँ पड़ना स्टार्ट हो जाती हैं वो जड़ से ख़त्म हो जाती हैं। झुर्रियाँ बिल्कुल भी नहीं दिखेंगी, आपका चेहरा एकदम गोरा चिट्टा दिखेगा। यहाँ पे मैंने टमाटर लिया है। टमाटर आप जब भी फेशियल करने के लिए लें, आप टमाटर को वैसे भी लगा सकते हैं, काट करके वैसे भी चेहरे पे लगा सकते हैं। इससे बहुत ही जल्दी चेहरे पे ग्लो आता है और चेहरा गोरा होता है। तो आप जब भी टमाटर का यूज करें तो टमाटर आपको बिल्कुल लाल टमाटर लेना है, बिल्कुल जैसे पका हुआ लाल होता है ना, वो वाला टमाटर लेना है। तो दोस्तों मैंने खुद पे भी ट्राई किया है तो आपको इतना अच्छा और इतना जल्दी रिजल्ट इसका मिलने वाला है ना कि आप देख करके खुद भी हैरान रह जाएंगे कि आपका चेहरा जैसे दूध जैसा गोरा हो जाएगा और जैसे दूर से ही चमकने चमकना स्टार्ट हो जाएगा, शाइनिंग मारेगा आपका जो चेहरा है। और आपके चेहरे पे जो भी जैसे झुर्रियाँ होती हैं, दाग धब्बे, पिंपल्स की दिक्कत है, वो भी जड़ से ख़त्म हो जाएंगी इन चीज़ों से। और इससे बहुत ही जल्दी आपको ग्लो मिल जाए, एक बार के लगाने में आपको बहुत ही अच्छा रिजल्ट मिल जाता है। तो यहाँ पे देख सकते हैं मैंने इसका सिर्फ गूदा होता है, जो इसका जो टमाटर का अंदर का होता है ना और जो रस होता है वही इसमें अच्छे से मिलाना है।
और दोस्तों नेचुरल चीज़ों से अगर ये चीज़ लगाएंगे तो इसकी हमें जो इसका रिजल्ट मिलता है ना, वो नेचुरल हमेशा के लिए मिलता है। तो दोस्तों ये ऐसी चीज़ें हैं कि आपको नेचुरल बना देंगी, नेचुरल ब्यूटी आपकी बहुत ही अच्छी दिखेगी। चेहरा आप कहीं पे भी लगा सकते हैं, हाथों पे लगा सकते हैं, पैरों पे लगा सकते हैं। यहाँ पे मैंने थोड़ा सा दूध लिया है। दूध में दोस्तों जो दूध हमारा दूध है उससे जो चेहरा है बहुत ही अच्छा ग्लो मारता है। उससे जो चेहरे पे जो रूखापन है वो ख़त्म हो जाता है, क्योंकि इसमें थोड़ा सा बहुत ही अच्छा ग्लो मारता है दूध, जो दूध होता है। और चेहरे पे जैसे आपकी अगर स्किन ड्राई स्किन है तो उसके लिए दूध बहुत ही अच्छा है, क्योंकि उसको बहुत ही अच्छा सा ये कवर कर देता है। तो हमें किसी ना किसी चीज़ की तो चेहरे पे मसाज करनी ही चाहिए। तो अब इसको हमें लगाना किस तरीके से वो भी हम बताएंगे कि आप जो भी चीज़ें क्रीम भी लगाते हैं तब भी आपको एक मिनट के लिए चेहरे पे मसाज करनी है, क्योंकि दोस्तों हमें बॉडी को खाना चाहिए तो हमारे चेहरे को भी कोई ना कोई चीज़ तो ऐसी चाहिए कि हमारे उसको प्रोस्ट जो मिलती रहे, हमारी स्किन को भी, चेहरे को भी। तो ऐसी चीज़ें आप जब भी लगाएं तो आपको मालिश जैसे मसाज करके लगाना है, ताकि ये जो अंदर तक आपकी स्किन के अंदर तक ये जा सके, तो बहुत ही अच्छा इसका रिजल्ट मिल सके। तो इसको हमें सभी चीज़ों को अच्छे से मिला लेते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं सभी चीज़ें अच्छे से मिक्स हो चुकी हैं ये। तो यहाँ पे देख सकते हैं मैंने सभी चीज़ों को अच्छे से मिला लिया है। तो इस तरीके से हमें सभी चीज़ों को मिलाना है। तो ये हमारा पेस्ट बनके तैयार हो चुका है। तो हम इसको हाथों पे ट्राई करते हैं। तो इस तरीके से हाथों पे आप घर में कोई भी मेंबर के ये लगा सकते हैं। तो आप किसी पे भी इसको ट्राई कर सकते हैं, आप भी लगा सकते हैं या आपके घर के किसी भी मेंबर पे ये लगा सकते हैं। तो दोस्तों इसको 10 मिनट के लिए इस तरीके से मालिश करके और रखना है ताकि ये बहुत ही अच्छी थोड़ा सा सूख जाए। सूखने के बाद में हमें इसको एक तो जैसे किसी भी चीज़ से इसको साफ करना है और फिर इसको धोना है। तो इस तरीके से पहले तो हम इसकी मालिश करेंगे, अच्छे से मसाज टाइप में करेंगे। आप हाथों पे, मैं हाथों पे लगा के बता रही हूँ, आप इसको चेहरे पे लगा सकते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं मैंने इसको साफ कर लिया है। तो इसका रिजल्ट दोस्तों बहुत ही जल्दी मिलता है, बहुत ही स्पीड से मिलता है, क्योंकि ये ग्लो करता है बहुत ही जल्दी और स्किन को साफ करता है। ये बिल्कुल कालापन दूर कर देता है, जड़ से ख़त्म कर देता है। तो दोस्तों वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, कमेंट्स करके ज़रूर बताएं। तो आज के लिए इतना ही, thank you.